हेलो एवरीवन, वेलकम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल, I am Tukes I, I am Mansi Varma और आज की इस वीडियो में हम हमारा हिंदी जो 2nd और 3rd language का पेपर है वो देखेंगे ये 8 March 2023 का पेपर है और इसका पेपर है N877 यानिके N877 ये 2nd or 3rd language का पेपर है और ये 40 Marks का है ये 40 Marks का इसलिए है क्योंकि इसके सीह 2 तो उनका total mark 80 माक्स का पेपर होता है तो जो Composite वाला है वो 40 माक्स का होता है तो चलिए हम हमारा पेपर देखते हैं इस पूरे पेपर को मैंने सॉल्व करके अल्रेडी अपने चैनल पे अप्लोड कर रखा है इसकी सॉल्यूशन का जो वीडियो है उसका लिंक जो है मैं आपको डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी तो चलिए देखते हैं जो सबसे पहला विभाग है गद्य विभाग वो बारांग का है चालिस नंबर के पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको दो गंटे का टाइम मिलेगा ये बारांग का है ये जो गद्यांश दिया गया है ये जो आपकी टेक्स्ट बुक है हिंदी की जिसे आप क्लास में पढ़ते हैं उसमें से लिया गया है आप स्क्रीन शॉट ले लो पेज नंबर टू संजाल पूर्ण करने के लिए आए सादा जीवन उच्विचार विशेफर 25 से 30 शब्दों में अपने विचार लिखिए पेज नंबर थ्री ये भी पठित गद्यांश है ये भी पठित का मतलब होता है जो आपका पढ़ा हुआ है जो आपकी टेक्स्ट बुक में से आया है आगे देखिए स्क्रीन शॉट ले लो साथ के साथ आफ एक्स्ट पेज पर चलते है भी भाग चार भी भाग दो ये आपका पोएट्री सेक्शन है पेज नंबर फूर पेज नंबर फाइव विभाग 1, विभाग 2, विभाग 3 और विभाग 4 चारो विभाग के सॉल्यूशन का लेटर राइटिंग हर चीज का वीडियो मैंने अल्रेडी अप्लोड कर रखा है इसमें सिर्फ क्वेश्चन पेपर है सॉल्यूशन का जो विडियो का लिंक है पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 और पार्ट 4 चारो का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा पेज नमबर 6 विभाग 4 रचना विभाग पेज नमबर 7 ये विज्यापन भी डाल रखा है सब कुछ डाल रखा है, कुछ बचा ही नहीं है आपके पास, सॉल्यूशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो ये आपका पेपर कंप्लीट हो गया है, ये आपका हिंदी कंपोजिट, सैकेंड और थर्ड लैंग्विज का पेपर था, 8 मार्च 2023 की टेट का, 40 मार्क्स का, टेट आप देख लो वीडियो अच्छा लगाओ तो इससे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ और गुरूप में शेयर करें और मेरी चैनल M2 के साइं को ऐसे और यूसफुल वीडियो के लिए सबस्क्राइब करें